हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम जो ba programme के जो स्टूडेंट हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर के, जिनका डिसिप्लिन सब्जेक्ट है एजुकेशन का, basic concept and ideas in education, इसके यूनिट सेकंड जो आपका यूनिट जो सेकंड है ना, उसके चैप्टर फोर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने आपको जो आपकी यूनिट फर्स्ट है उसमें आपके टोटल फोर चैप्टर थे, मैंने वो चारों के चारों चैप्टर आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करवा रखा है। और साथ ही साथ जो आपके यूनिट सेकंड है उसके जो आपके तीन चैप्टर हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, उनकी वीडियोस भी आपको मेरे चैनल पर प्रोवाइड है। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी होंगी तो आप जाकर उन्हें देख लेना, जिससे कि आपको पूरा एक कंप्लीट आपका unit first and second complete हो जाए। और ये आपका है ना, ये जो चैप्टर है आपका चैप्टर फोर यूनिट सेकंड का, ये आपका यूनिट सेकंड का लास्ट चैप्टर है। उसके बाद आपकी यूनिट थर्ड है। ओके, अगर जैसे कि अगर मुझे टाइम रहा तो मैं ज़रूर आपको वो भी यूनिट करवाने की कोशिश करूँगी। इससे पहले हम देख लेते हैं कि आखिर में इस चैप्टर में आप क्या पढ़ने वाले हैं। इससे जो आपका प्रीवियस ईयर चैप्टर था, प्रीवियस ईयर्स बोल रही हूँ, जो आपका इससे पहले वाला जो चैप्टर था, प्रीवियस चैप्टर था, उसमें आपने ये देखा था कि हमारे संविधान में शिक्षा का किस टाइप से महत्व दे रखा है, जो आर्टिकल्स बनाए गए हैं या फिर जो हमें जितने भी राइट्स दिए गए हैं, जो अधिकार दिए गए हैं, उसमें हमारे शिक्षा के अधिकार को किस तरीके से वर्णन कर रखा है, हमने उसमें ये चैप्टर में देखा था, जो आपका चैप्टर फोर थर्ड था। ओके, अब इस चैप्टर फोर्थ में हम ये देखेंगे ना कि एक विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण के आधार, कि जो शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किस आधार पे किया गया है, हम इनके बारे में चर्चा करेंगे। क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं, जैसे कि आपकी बुक का ही नेम है एजुकेशन, तो हम इसके अंदर ना शिक्षा के महत्व को ही देखते हैं। शिक्षा का अर्थ क्या होता है, शिक्षा का महत्व क्या होता है, शिक्षा के प्रकार क्या होते हैं, या फिर शिक्षा के उद्देश्यों को जो निर्माण करने के जो आधार हैं उन चीज़ के बारे में ये लास्ट चैप्टर होगा आपका यूनिट सेकंड का। ओके, आइए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो जैसे कि इसमें लिख रखा है कि शिक्षा मानव के जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे जीवन में, हमारी लाइफ में जो शिक्षा का रोल है वो कितना ज़्यादा बड़ा है। हमारी लाइफ एक तरीके से देखा जाए ना तो शिक्षा के इर्द गिर्द ही घूमती रहती है। हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में भी जाती है शिक्षा के बिहाफ पे और नेगेटिव वे में भी। इसलिए इसका बहुत जो इन्वायरमेंट दिखाई गई है हमारी लाइफ के अंदर शिक्षा का, वो बहुत ज़्यादा भूमिका महत्वपूर्ण है इसकी। और शिक्षा के जरिए ही एक व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण होता है, उसकी जो व्यक्ति है उसकी पर्सनालिटी का निर्माण होता है और उसके व्यवहार में भी बदलाव आता है। जैसे कि आप सुनते होंगे कि जो जितना पढ़ा लिखा व्यक्ति होता है वो उतने ही थोड़ा सा सो, लो, लो साउंड में बोलता है, लड़ाई झगड़े कम करता है। तो शिक्षा के महत्व को ही तो दिखाता है ना। इटमें जो शिक्षा है वो हमारे व्यवहार में भी चेंजेस लाती है। जो ज़्यादा पढ़ा लिखा इंसान होता है वो इतनी ज़्यादा बकबक नहीं करता जितने कि जो वैसे अनपढ़ जो लोग होते हैं वो ज़्यादा बोलते हैं। तो यही है कि जो शिक्षा है वो हमारे व्यवहार में जो हमारा बिहेवियर होता है उसमें बहुत बड़ा बदलाव करती है। और शिक्षा ही उसे अपने अधिकारों व कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाती है। हमें जो शिक्षा के थ्रू ही तो हमें पता चलता है ना कि हमारे पास कौन कौन से अधिकार है, कौन कौन से हमारे कर्तव्य हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि मूल अधिकार हो गया, आपके मौलिक कर्तव्य हो गए, तो ये हमें एक तरीके से शिक्षा के थ्रू ही पता चलता है, पढ़ने के द्वारा ही हमें पता चलता है कि हमारे पास क्या क्या राइट्स हैं। और उसे संस्कृति से जोड़ती है, उसे आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाती है और समाज में उसकी भूमिका सुनिश्चित करती है। वो हमें इंडिपेंडेंट भी बनाती है। हम आ, जब हम शिक्षा ग्रहण कर लेते हैं तो आप जानते हैं कि जॉब करते हैं लोग, तो जॉब किस लिए करते हैं? क्योंकि वो इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, मतलब सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहते हैं, आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं। तो इसलिए जो शिक्षा है वो ये सब कार्य करती है और शिक्षा का हमारी लाइफ में इसलिए बहुत बड़ा रोल है। शिक्षा के फैले हुए क्षेत्र को ध्यान में रखकर उसकी प्राप्ति के लिए उसके उद्देश्यों का निर्माण एक महत्वपूर्ण क्रिया होती है। और शिक्षा के उद्देश्यों का महत्व हम इस प्रकार समझ सकते हैं कि शिक्षा के जो उद्देश्य हैं उसका इतना ज़्यादा महत्व क्यों है। अब शिक्षा का महत्व इसलिए ना क्योंकि शिक्षा के उद्देश्यों का, क्योंकि यह शिक्षण प्रक्रिया को सही दिशा प्रदान करती है कि पढ़ाने का जो शिक्षण की जो प्रक्रिया है, जो टीचिंग मेथड है, उसके पढ़ाने के तरीके को एक तरीके से उसको डायरेक्शन दिखाती है कि किस टाइप से हमें क्या सही है, किस तरीके से हमें पढ़ाना चाहिए, किस टाइप से हमें नहीं करना चाहिए। <coughs> सॉरी। एंड सेकंड पॉइंट है कि शिक्षा का उद्देश्य का महत्व इसलिए भी है क्योंकि शिक्षा की प्रक्रिया को लगातार चलने में सहायता करती है। क्योंकि जो शिक्षा, अगर किसी चीज़ का, जैसे आप जानते हैं हर चीज़ का मोटिव होता है। अगर आपकी लाइफ है, आपकी लाइफ में आप पढ़ रहे हैं तो आपके पढ़ने का कोई ना कोई उद्देश्य ज़रूर होगा कि आपको एक अच्छी जॉब चाहिए होगी, या फिर आपको अपने परिवार की स्थिति सही करनी होगी, या फिर आपको एक सेल्फ डिपेंडेंट पर्सन बनना होगा, या फिर आपको अपनी पोजीशन अच्छी चाहिए होगी। कोई ना कोई मोटिव होता है, या किसी को सिर्फ और सिर्फ कमाने का ज़रिया चाहिए होता है कि हाँ मैं कुछ भी वर्क कर लूँ, मुझे एज अ जॉब मतलब करनी चाहिए। तो यही चीज़ होता है कि किसी ना किसी चीज़ का मोटिव होता ही होता है। अब हम इसमें शिक्षा के उसको पढ़ रहे हैं कि शिक्षा के मोटिव का क्या महत्व है, तो इसमें यही ना है कि शिक्षा भी क्या चाहेगी कि शिक्षा की प्रक्रिया को लगातार चलाने में सहायता करती है। कि इसका मोटिव ये होता है, शिक्षा का उद्देश्य का उद्देश्य ये होता है शिक्षा का कि वो इसको हमेशा निरंतर चलती रहे, मतलब जो शिक्षा की प्रक्रिया है वो कभी क्या ना हो, स्टॉप ना हो, वो हमेशा लगातार चल, मतलब उसको चलाने में उसकी सहायता करता है, हेल्प करता है। ऐसे ही विद्यालय प्रशासन को ठीक ढंग से चलाने में भूमिका अदा करता है। शिक्षा का ये भी उद्देश्य होता है कि जो विद्यालय है उसकी जो भी कार्यविधि है, जो भी वो क्या कहते हैं एक्टिविटीज़ होती हैं, वो प्रॉपर वे में चलें। अधिम अधिगमकर्ता की दिशा स्पष्ट रूप से निर्देशित करता है। और जो अधिगमकर्ता होते हैं, इट मीन जो एक तरह से लर्नर्स होते हैं, उनके भी एक तरीके से उनको भी स्पष्ट रूप से दिशा दिखाता है कि कैसे एक तरीके से हमें अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। तो शिक्षा का उद्देश्य का इसलिए बहुत ज़्यादा क्या है, इम्पोर्टेंस है। फिफ्थ है, विद्यालय प्रशासन को सुचारू रूप से ढंग से चलाने में विशिष्ट भूमिका निभाता है। तो यही है इस शिक्षा के उद्देश्य के महत्व। अब हम देखते हैं कि शिक्षा के उद्देश्य, आखिर में जो शिक्षा के उद्देश्य है उसके निर्माण का क्या क्या आधार है, कि जो शिक्षा का मोटिव बनाया गया है तो उसको बनाने के लिए क्या क्या, किस बेस पर बनाया गया उसको, किस उस पे आधार पे इसका निर्माण किया गया है शिक्षा के उद्देश्यों का। तो हम इनके बारे में अच्छे से डिस्कस करते हैं। तो जैसे कि इसमें लिख रखा है कि किसी समाज के निरंतर प्रगति एवं विकास हेतु शिक्षा के उद्देश्य निश्चित किए जाते हैं, क्योंकि जब किसी चीज़ का मोटिव होता है तभी एक तरीके से वो वर्क सही से कर पाता है। हमारे पढ़ने का अगर कोई मोटिव है तभी हम अच्छे से पढ़ पाएंगे, अगर आपका कोई मोटिव नहीं है तो आप नहीं पढ़ाई कर सकते। उसी टाइप से अगर शिक्षा का उद्देश्य है तो उसका उद्देश्य है तभी क्या हो पाएगा, समाज की जो है प्रगति हो पाएगी, विकास हो पाएगा। तो इसलिए कहा गया है ना कि शिक्षा के उद्देश्य ये सब निश्चित करते हैं। यह उद्देश्य उस समाज के जीवन, दर्शन, उसकी संस्कृति, सभ्यता, राजनीतिक एवं आर्थिक स्थिति के अनुरूप होते हैं। जो भी उद्देश्य होते हैं वो समाज के मतलब स्वरूप होते हैं, मतलब समाज में कैसा वो है, दर्शन है, उसकी संस्कृति कैसी है, उसकी सभ्यता कैसी है, उन लोगों के उसमें विचार कैसे हैं, राजनीतिक स्थिति कैसी है, आर्थिक स्थिति कैसी है, इन सब के ऊपर डिपेंड होकर ही जो क्या होता है शिक्षा के उद्देश्य उसी के अकॉर्डिंग होते हैं। अतः शिक्षा के उद्देश्य को समाज एवं मानव कल्याण एवं परिवर्तनों के आधार पर निर्मित किया जाता है कि जो एक तरीके से जो समाज का मानव कल्याण, इन सबको माइंड में रख कर ही शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया जाता है कि कैसा एक तरीके से समाज की प्रगति कैसे होगी, विकास कैसे होगा, और जो समाज मतलब परिवर जो मानव कल्याण है, इन सब के परिवर्तनों को आधार पर के आधार पर ही जो है क्या कहते हैं शिक्षा का उद्देश्य का निर्माण किया गया है। अब शिक्षा में लोकतांत्रिक विचारधारा का प्रभाव कुछ बातों पर पड़ता है, जैसे समान अवसर प्रदान करना, व्यक्तिगत विभिन्नता का आदर करना, सार्वभौमिक व अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना, निःशुल्क शिक्षा, शिक्षा के व्यक्तित्व का सम्मान करना, शिक्षा के समस्त साधनों में सहयोग आदि। तो यही है ना कि आपने देखा कि किस टाइप से जो शिक्षा के उद्देश्य उसका निर्माण करने का क्या क्या आधार है। अभी हम एक एक करके ये जो ये है ना ये जितने भी हैं इन्हीं आधारों पर शिक्षा का निर्माण किया गया है और हम इनको एक एक करके अच्छे से डिस्कस करेंगे। जैसे कि इसमें लिखा है कि विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण के आधार निम्नलिखित है। जो विकासशील देश है, जैसे कि आप जानते हैं कि जो हमारी इंडिया है वो कैसी देश है, वो विकासशील है, क्योंकि अभी जो इंडिया है या फिर चाइना हो गई, ये सब क्या कर रहे हैं, ये विकास अभी कर रहे हैं। परंतु जो अमेरिका है ना, वो आपका कैसा देश हो जाता है, वो आपका विकसित देश हो जाता है, क्योंकि उसने अपना क्या कर चुका है, विकास वो कर चुका है, तो इसको हम विकसित देश कहते हैं।
और जो विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण के आधार क्या है, इनके हमें देखते हैं। फर्स्ट आपका दार्शनिक आधार, दूसरा मनोवैज्ञानिक आधार, तीसरा आपका सामाजिक, चौथा आपका ऐतिहासिक और फिफ्थ आपका आर्थिक आधार और सिक्स्थ आपका राजनीतिक आधार। अब हम इन आधारों पर देखते हैं कि क्या मतलब इसको क्यों बेस मानकर शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया गया, क्यों इसको एक तरीके से बेस माना गया, आधार माना गया है शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण करने में। तो जैसे कि आपका फर्स्ट है दार्शनिक आधार। अब जैसे कि इसमें लिख रखा है दार्शनिक जैसे इसका नाम है, तो इसका है ना दर्शन शब्द का अर्थ होता है दर्श जो धातु और लिट प्रत्यय से बना है, जिसका अर्थ होता है जिसे देखा जाए। It mean जिसे हम एक तरीके से देख सकते हैं। अब देखना भी ना दो तरीके से होता है, एक तो आपके स्थूल नेत्र द्वारा, एक आपका ज्ञान चक्षु, दिव्य चक्षु और प्रज्ञ चक्षु। अब मैं आपको इसमें डिफरेंस बताती हूँ। जैसे कि स्थूल नेत्र तो वो होते हैं जिसको हम देख कर छू सकते हैं, जैसे अभी आप जैसे अभी आप ये फ़ोन पे स्क्रीन पे ही देख रहे हैं वीडियोस को मेरी, तो ये तो आपका एक स्थूल नेत्र होगा। परंतु जो ज्ञान चक्षु होता है और जो दिव्य चक्षु होता है वो आपका होता है कि मन की आंखें। जैसे आप जानते हैं ना कि किसी ने कुछ बोला नहीं परंतु आपने उस चीज़ को उसके फेस से पढ़ लिया, तो ये आपकी क्या हो जाती है, ये ज्ञान चक्षु होता है। तो इसी को क्या करना है, एक तरीके से देखना। तो इस आधार पे क्या किया गया ना कि शिक्षा के उद्देश्य का निर्माण किया गया है। अभी मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, पहले आप ये एक पॉइंट देख लीजिए कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण के अनुसार दर्शन यथार्थ के स्वरूप का तार्किक विवेचन है, यानी जीवन और जगत के वास्तविक स्वरूप की तार्किक ढंग से विवेचना की दर्शन है। कि जगत के जो वास्तविक जो स्वरूप होते हैं उसका एक फैक्ट वे में उसको क्या करना, उसकी विवेचना करना, उसका डिस्कशन करना ही क्या होता है, दर्शन कहलाता है। और दार्शनिक रूप से संसार के निर्माण को कोई आध्यात्मिक शक्ति द्वारा तो कोई प्राकृतिक शक्ति द्वारा मानता है। जो दार्शनिक है, अब आप देखते हैं कि हमारे जैसे अभी हम जो एग्जिस्ट कर रहे हैं लाइफ पे, तो उसमें क्या है, तो कोई तो उसको आध्यात्मिक शक्ति मानता है और कोई उसे नेचुरल शक्ति मानता है। It means कोई तो उसको मन की शक्ति से वो करता है, देखता है, और कोई उसे कैसी प्राकृतिक वे में उसको मैं वो करता है, उसका निर्माण मानता है। संसार के निर्माण को इन दो आधारों पर देखा जाता है। अब हम देखते हैं जो आध्यात्मिक विचारधारा वाले व्यक्ति मनुष्य जीवन का अंतिम लक्ष्य आत्मानुभूति मानते हैं कि जो जीवन का मेन जो मोटिव है, जो एंडिंग जो मेन मोटिव है उसका, वो ओनली है कि एक क्या होना, आत्म अनुभूति होना, अपने जो माइंड को क्या करना है एक तरीके से उसमें शांति होना तथा इसकी अनुभूति हेतु शिक्षा द्वारा मानव के शारीरिक, मानसिक, शारीरिक और सांस्कृतिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास पर बल देते हैं। तो जो दार्शनिक आधार है ना, जो शिक्षा के उद्देश्य के जो शिक्षा के उद्देश्य का जो निर्माण किया गया है वो दार्शनिक आधार पर इसलिए किया गया है क्योंकि जो चीज़ हमें देखी देखी जा सके, मतलब जो शारीरिक हो गया, मानसिक हो गया, सांस्कृतिक हो गया, नैतिक हो गया, आध्यात्मिक विकास पर क्या कर सकते हैं, बल दे सकता है। तो इस आधार पर क्या किया जाता है, शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया जाता है। वहीं भौतिकवाद इसके विपरीत भौतिक जगत के पदार्थ एवं क्रियाओं का ज्ञान है। भौतिकवादी क्या होते हैं, इनमें जो फिजिकल होती है, जो चीज़ें एक तरीके से टच की जा सकती हैं, परंतु ये इससे क्या होती है, बिल्कुल विपरीत होती है जो हमारी दार्शनिक होती है। दर्शन में क्या होता है, आपके, आपने को जैसे मैंने बताया ना कि इसमें आपके ज्ञान चक्षु भी आ जाते हैं कि इसमें जो मन की आँखें होती हैं जिनसे आप एक तरीके से किसी को भी वो पढ़ सकते हैं, किसी के भी बारे में जान सकते हैं। तो यही चीज़ है कि जो ये है ये थोड़ा भौतिकतावाद से अलग है। पहले तो ये एक जैसा होता था, परंतु ये इस टाइम पे क्या है, भौतिकवादी से डिफरेंट है। और किसी समाज की उत्तरोत्तर वृद्धि हेतु ये दोनों ही उद्देश्य क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं। अब जैसे कि इसमें लिख रखा है जी आपका दार्शनिक है ना, दार्शनिक आधार, इसमें ना आपके ना इसके दर्शन दे रखे हैं। अब छह टाइप के दर्शन है, सात टाइप के, हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे। पहले आप ये देख लीजिए कि दर्शन का एक महत्वपूर्ण संप्रदाय है जिसका नाम है षट दर्शन, जो कि स्वतंत्र चिंतन पर आधारित होता है। और इस संप्रदाय में सात दर्शनों को शामिल किया गया है। जो आपके सात दर्शन कौन कौन से हैं, एक तो आपका सांख्य दर्शन हो गया, योग दर्शन हो गया, और न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा, अद्वैत दर्शन और विशिष्ट अद्वैत दर्शन। इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं एक एक करके। जैसे आपका है पहला फास्ट सांख्यिकी दर्शन और सांख्य दर्शन। इसकी जो प्रवर्तक है ना, जो इसके जनक है, वो आपके कपिल मुनि है। कौन है इसके जनक? कपिल मुनि है, ठीक है। इनको मैं आपको याद भी रखने का थोड़ा सा बताऊंगी, जिससे कि आपको ये थोड़ा माइंड में याद हो जाए। आ, एक जैसे और एक आपका ये जो योग दर्शन है, इसके जो जनक है, जो प्रवर्तक है, वो आपके पतंजलि है। तो आप इसको याद कर सकते हैं कोरिलेट करके, जो मतलब योगा से रिलेटेड जो पतंजलि पतंजलि जो प्रोडक्ट आते हैं, तो आप उसको याद कर सकते हैं कि हाँ उसमें जो बाबा रामदेव है कैसे वो क्या करते हैं, योगा करते हैं। तो इससे आप इसको कोरिलेट करके याद कर सकते हैं कि हाँ पतंजलि जो है वो योग दर्शन के हैं, और ऐसी जो आपके सांख्य दर्शन है उसके जो कौन है, मुनि, कपिल मुनि है, ठीक है। तो सांख्य दर्शन की जो उत्पत्ति है वो संख्या सबसे जुड़ी हुई है, जिसका अर्थ होता है कि शुद्ध ज्ञान एवं संख्याओं का बोध होना, कि एक तरीके से प्योरिफिकेशन वाला जो ज्ञान होना, एक तरीके से बिल्कुल फैक्चुअल ज्ञान होना, नॉलेज होना और संख्याओं का बोध होना, जिसमें हमें नंबर के बारे में पता हो। इसमें बौद्धिक एवं सैद्धांतिक ज्ञान को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। बौद्धिक ज्ञान हो गया, इट मीन जो आपका दिमाग आपसे काम करवाता है, इट मीन जो आप अपने अंदर से ही उस चीज़ को सोचते हैं, आपकी बुद्धि उसके लिए वर्क करती है, आपको किसी के आपको सोचवाना नहीं पड़ता उस चीज़ के बारे में, आप उस चीज़ के बारे में खुद ही सोचते हैं। तो यही जो चीज़ होती है आपकी बौद्धिक। तो ये क्या करता है ना कि इसी पर ज़्यादा बल डालता है जो आपका सांख्य दर्शन है। और योग दर्शन और सांख्य दर्शन एक दूसरे के पूरक होते हैं। अब ये कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं, जो पूरक होते हैं, जैसे कि आप जानते हैं कि वो है कार है, कार और जो पेट्रोल है वो एक दूसरे पर पूरक हैं। मतलब कि अगर पेट्रोल नहीं होगा तो कार का कोई फ़ायदा नहीं, और अगर कार नहीं हुई तो पेट्रोल का कोई फ़ायदा नहीं। तो इसी टाइप से जो ये है ना योग दर्शन और जो सांख्य दर्शन है वो एक दूसरे के पूरक है। अब ये कैसे पूरक है ये भी हम नीचे पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा। अभी जो योग दर्शन है इसके बारे में देखते हैं। योग दर्शन, योग शब्द का अर्थ होता है यो इसमें जोड़ना।
जैसे कि आप मैथ्स में भी देखते हैं, योग करना, एडिशन करना, जोड़ना। और योग से तात्पर्य एक व्यक्ति के मानसिक पक्षों से साथ जो, से जोड़ा जाता है। मतलब इसमें वही बात कही गई है ना कि एक व्यक्ति के मानसिक पक्षों के जोड़ से होता है, जोड़ के जो जो मन के जो पक्ष होते हैं आपस में, उनके एक तरीके से मिलाप से ही इसको योग दर्शन के अंतर्गत इसको रखा गया है। जैसे इसमें मैं अभी आपको बताती हूँ, जिस तरह दर्शन को शिक्षा का सिद्धांत कहा जाता है और शिक्षा उसका व्यवहारिक पक्ष होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि जो दर्शन है उसको हम शिक्षा का एक तरीके से थ्योरेटिकल कहते हैं कि हाँ, शिक्षा के अंदर हम इनके इस पर इसके बारे में विचार करते हैं, सिद्धांत है। और शिक्षा जो उसका होता है वो व्यवहारिक पक्ष होता है जिसको हम इम्प्लीमेंट करते हैं, है ना। और ठीक उसी प्रकार है ना, जो सांख्य है ना वो सिद्धांतिक पक्ष है और जो योग है वो व्यवहारिक पक्ष है। मतलब योग के अंदर ही जो आपका है ये सांख्य आता है। तो यही चीज़ है इसके अंदर, जिसमें हम क्या करते हैं, मानसिक जो हमारे मन के जो पक्ष होते हैं उनका आपस में जोड़ से होता है इसका मतलब। थर्ड है आपका न्याय दर्शन। इसमें है कि न्याय का मतलब होता है विश्लेषणात्मक, मतलब न्याय मतलब एनालिटिकल, वो जो एनालिटिक्स होता है, मूल्यांकन होता है, विश्लेषण होता है, और चिंतन तथा ज्ञान मीमांसा। अब ज्ञान मीमांसा आपने पढ़ रखा है, जो आपका चैप्टर थर्ड है यूनिट फर्स्ट का। तो ज्ञान मीमांसा क्या था कि ज्ञान के बारे में विचार करना कि आखिर में ज्ञान क्या है, ज्ञान के, के, वो ज्ञान कैसे होता है, ज्ञान किससे मिलता है। तो it means ज्ञान के बारे में उसके बारे में मीमांसा करना, उसके बारे में विचार करना, उसका चिंतन करना। तो न्याय दर्शन के अंदर भी यही है, इसका मतलब है विश्लेषण करना, उस चीज़ के बारे में अच्छे से क्या करना, जाँच पड़ताल करना। इसको तर्क का विज्ञान और कारण का विज्ञान भी कहा जाता है, क्योंकि जब हम किसी चीज़ के बारे में जाँच पड़ताल उसके फैक्ट्स को देखेंगे तो इसलिए इसको क्या कहा गया ना कि ये तर्क का विज्ञान है और कारण का विज्ञान भी कहा जाता है। इसके प्रवर्तक गौतम मुनि हैं, इसलिए इसे गौतम का अक्षपद भी कहते हैं। अक्षपद मतलब कि शास्त्र का विश्लेषण, कि गौतम का इनमें जो शास्त्र का विश्लेषण करने वाले हैं उसको ये न्याय दर्शन को ये बात भी कही जाती है। और साथ ही साथ इसको क्या कहा जाता है, तर्क का विज्ञान भी कहा जाता है न्याय दर्शन को। और इसी बेस पे जो हमारी शिक्षा के उद्देश्यों का क्या किया जाता है, उसका निर्माण किया जाता है। चाहे वो आपका योग दर्शन हो गए, चाहे वो आपके सांख्य दर्शन हो गए, जिसमें हम मन, जो मानसिक जो पक्ष होते हैं हमारे वो जुड़े हुए होते हैं योग दर्शन के अंदर, और या फिर आपके जो दार्शनिक जो हैं, दार्शनिक के अंदर ही तो आ रहे हैं ना, दार्शनिक आधार के अंदर ही। अभी हम एक एक करके वैसे ही मानसिक वो भी पढ़ेंगे, क्या कहते हैं, सामाजिक वो भी पढ़ेंगे, आधार भी पढ़ेंगे, इसका राजनीतिक आधार भी पढ़ेंगे, आर्थिक आधार भी पढ़ेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में हम एक एक करके देखेंगे। फिर इसी के अंदर आ जाता है आपका वैशेषिक दर्शन। अब वैशेषिक जैसे शब्द जो है विशेष शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है किसी भी चीज़ के विशिष्ट लक्षण या विशिष्ट अस्तित्व का होना। इट मीन्स एक तरीके से वो स्पेशल स्पेशल होना। इसका विकास सांख्य दर्शन के बाद हुआ और उसके बाद न्याय दर्शन का विकास हुआ। तो यही है कि जो इसका विकास है ना सांख्य दर्शन के बाद हुआ था, और सांख्य दर्शन के बाद आपका न्याय दर्शन आया, न्याय दर्शन के बाद वैशेषिक दर्शन का एक तरीके से विकास हुआ। और जो इसके प्रवर्तक हैं वो कनाद मुनि को माना जाता है। कौन है इसके इनके प्रवर्तक जिन्होंने इनको एक तरीके से आगे इसका प्रचार किया, वो आपके कनाद मुनि हैं। वैशेषिक दर्शन के अंदर वस्तु के निष्कर्ष, भाव, तात्पर्य को मान दिया जाता है कि उसका कितना विस्तार है। तो इसके अंदर इस तरीके से क्या किया जाता है, आ, किसी भी चीज़ का एक तरीके से विशिष्ट अस्तित्व का बोध कराया जाता है इसके अंदर। इसी आधार पर जो शिक्षा के उद्देश्य हैं उनका भी निर्माण किया गया है। फोर्थ है थर्ड है आपका ज्ञान मीमांसा दर्शन। मीमांसा का मतलब ही क्या है? मीमांसा का मतलब होता है विचार। क्या होता है, जैसे ज्ञान, हमने ज्ञान मीमांसा पढ़ा तो ज्ञान का विचार करना कि मतलब ज्ञान क्या है, ज्ञान कैसे प्राप्त किया जाएगा, ज्ञान को कैसे लिया जा सकता है, तो it means इसके बारे में विचार करना। तो जब मीमांसा दर्शन है तो इसका मतलब क्या है कि विचार और मीमांसा जो वेद के पहले वाले पक्ष से संबंधित है, इसलिए इसे पूर्व मीमांसा या कर्मकांड मीमांसा भी कहते हैं तथा इसे धर्म मीमांसा भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो वेद के पहला वाला जो इसका पक्ष होता है उससे कोरिलेट है जो मीमांसा है, इसलिए इसको हमने क्या कहा है, इसे पूर्व मीमांसा, कर्मकांड या फिर धर्म मीमांसा भी हमने इसको कहा है। ऐसी जो आपका सिक्स्थ है अद्वैत दर्शन। अद्वैत दर्शन में क्या है, अद्वैत दर्शन का मुख्य खंड अंतिम सत्य और अथवा ब्रह्मा से संबंधित होता है कि जो हमारा एक तरह लास्ट टू है और जो हमारे ब्रह्मा से इसका रिलेशन रहता है अद्वैत दर्शन का, क्योंकि विश्व और प्रकृति क्या रहता है, बदलते रहते हैं। जो हमारी जो हमारी वर्ल्ड है वो हमेशा चेंज आता रहता है। जैसे आप जानते हैं कि हमारी मतलब कि हमारी धरती हमेशा क्या कहते हैं, जो हमारी नेचर है, जो कोई भी चीज़ है वो क्या है, एक तरीके से स्थिर नहीं है, हमेशा उसमें क्या आता रहता है, परिवर्तन आता रहता है। तो इसलिए इसने क्या किया है, जो अद्वैत दर्शन है ये कैसी है, विश्व और प्रकृति बदलते रहते हैं इसके अंदर, इसलिए जो ये है ये अंतिम सत्य और ब्रह्मा से संबंधित है अद्वैत दर्शन। अब आपका इसी में आ जाता है एक विशिष्ट मतलब स्पेशल अद्वैत दर्शन। अब इसके अंदर क्या हो जाता है, विशिष्ट अद्वैत दर्शनवादी जीवात्मा को ही सत्य मानते हैं और विशिष्ट अद्वैतवादी ब्रह्मा और जीव में कोई भेद नहीं करते, क्योंकि जीव का ही जीव ब्रह्मा का ही रूप है और इस दर्शन में रामानुजाचार्य का ही विशेष योगदान है। तो इसके अंदर यही है कि इसमें जो ब्रह्मा और जो जीव है इनमें भेदभाव नहीं किया जाता विशिष्ट अद्वैत दर्शन के अंदर, क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, उनका एक ही रूप माना जाता है, चाहे जीव हो या ब्रह्मा। तो इसलिए इसको क्या कहा गया, विशिष्ट अद्वैत दर्शन कहा गया है। और इसके जो प्रवर्तक हैं, जो इसके विशेष जिन्होंने इसमें योगदान दिया है, वो आपके रामानुजाचार्य हैं, जो बहुत ज़्यादा फेमस है, आप जानते भी होंगे। अब ये है आपका दर्शन, जैसे कि आपने ये ऊपर अभी दर्शन पढ़े, सांख्य दर्शन हो गया, विशिष्ट दर्शन हो गया, न्याय दर्शन हो गया, गो और कौन कौन से आपके न्याय दर्शन और हाँ योग दर्शन रह रहा था ना, योग दर्शन। तो अब यही देखते हैं कि ये जो दर्शन है आखिर में जैसे इसमें लिख रखा है कि जो दर्शन शब्द की अंग्रेजी अनुवाद क्या है, फिलोसफी है। तो दर्शन और फिलोसफी पर्यायवाची शब्द है, परंतु वस्तुतः इनके भी अंतर हैं। अब क्यों अंतर कहा गया है? है तो ये पर्यायवाची, मतलब मान लीजिए कमल कह लीजिए या आप कोई वो क्या, जैसे आप जानते हैं कि पानी को जल कहा जाता है, नीर कहा जाता है, है तो ये मतलब वही पानी ही है, परंतु इनमें क्या है, कुछ ना कुछ अंतर है, वो किस टाइप से अभी इसमें पता चल जाएगा। फिलोसफी में वह अर्थ गौरव नहीं है, मतलब जो ए, अगर फिलोसफी का अगर हम इंग्लिश में कोई भी टर्म होती है तो उसके अंदर हमें इतनी ज़्यादा अटैचमेंट नहीं होती। जैसे आप जानते हैं कि कोई, अब जैसे सिंपथी वर्ड हो गया, सिंपथी और एक सहानुभूति वर्ड देख लीजिए। अगर सहानुभूति हिंदी में बोला जाता है तो कितनी ज़्यादा इसमें एक तो लव और अट्रैक्शन होता है, परंतु वही अगर हम सिंपथी इंग्लिश में कह लेते हैं तो इतना ज़्यादा हमारे उसके अंदर क्या नहीं होता, संबंध नहीं बन पाता, इतना एक तरह भाविक भावुक इंसान नहीं हो पाता। वैसे ही जो फिलोसफी है ना, इसका जो अर्थ है वो गौरव नहीं है जो दर्शन में है, मतलब एक तरीके से जो गौरव हमें दर्शन बोलने में लगता है वो हमें फिलोसफी नहीं बोलने में लगता। दर्शन शब्द में मानसिक प्रक्रिया के तीनों पक्ष, ज्ञान हो गया, कर्म हो गया और भाव निहित होते हैं। जो हमारी मानसिक जो प्रक्रियाएँ होती हैं, चाहे वो आपका नॉलेज हो गई, जो चाहे वो आपका एक तरीके से वर्क हो गया, आपका कर्म हो गया, और चाहे वो आपके एक्सप्रेशन हो गया, भाव हो गया। सत्य का साक्षात दर्शन करना ही दर्शन है। अगर हमने सत्य के दर्शन कर लिए तो उसका मतलब हो गया कि हाँ हमें दर्शन मतलब हो गए। दर्शन का मतलब मैं अभी आपको इसमें बताऊंगी। जब प्रत्ययपूर्वक सत्य का साक्षात दर्शन होता है तो सत्य और ज्ञान से प्रेम स्वतः ही हो जाता है। जैसे इसमें लिख भी रखा है कि दर्शन जो शब्द है ना वो फिलोसफी, जो इंग्लिश के फिलोसफी वर्ड से आया है, जिसका यूनानी भाषा में ना फिलोस का मतलब होता है और सोफिया का मतलब होता है कि जिसमें फिलोस का मतलब होता है लव, जैसे आपने इंग्लिश में भी पढ़ रखा होगा फिलोन्थ्रेपिस्ट है ना, जो मानवतावादी होता है, तो वैसे ही फिलोस का अर्थ होता है लव तथा सोफिया का अर्थ होता है ज्ञान, नॉलेज। इस प्रकार मतलब कि दर्शन का मतलब हुआ ज्ञान के प्रति क्या होना, एक तरीके से प्यार होना, प्रेम होना। तो इसमें यही बात कही गई है ना कि जो मतलब सत्य का साक्षात दर्शन करना ही क्या है, आ, वो है दर्शन है। और जब प्रयत्न पूर्वक सत्य का साक्षात दर्शन होता है तो सत्य और ज्ञान से प्रेम स्वतः ही हो जाता है। जो सत्य है, जो ट्रू है और जो नॉलेज है उससे अपने आप ही क्या हो जाता है, प्यार हो जाता है। फिलॉसफी के अंदर सत्य की प्रकृति को जानने का प्रयास किया जाता है, लेकिन यह संभव नहीं है कि वह सत्य के संबंध में कोई ठोस निष्कर्ष पर पहुंचे। अब हम देखते हैं जो आपकी फिलॉसफी है, जो दर्शन आपकी, जैसे आपने अभी जो षट यंत्र पढ़े थे, सांख्य दर्शन, योग दर्शन और न्याय दर्शन, इन सब के बारे में, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा। अब हम इसी में ना आपके जो दर्शन है इसमें आप देखेंगे कि ये ना चार मूल संप्रदायों में विभाजित किया गया है। इसको फोर टाइप से डिवाइड किया गया है। एक तो आपका प्रकृतिवाद या फिर भौतिकवाद कह लीजिए, इन दोनों में से कोई भी एक नाम बोल दीजिए, या फिर आपका आदर्शवाद या विचारवाद, यथार्थवाद या वास्तववाद। यथार्थ मतलब रियलिटी होती है, वास्तव मतलब भी रियलिटी है, प्रयोजनवाद या व्यवहारिकवाद, ठीक है। तो ये इसके नेम है, मतलब ये एक चार है और चार को ये हम प्रकृतिवाद कह लो या फिर आप भौतिकवाद कह लो। जैसे कि आपका निक नेम होता होगा घर में, तो निक नेम में अगर आपका मान लीजिए कोई कोई नेम है, जैसे निखिल है घर में कोई नहीं, ठीक है? तो अगर आपके घर में कोई मतलब जो आपकी मम्मी वम्मी होंगी, वो आपको शॉर्ट में कुछ भी बोलते होंगी प्यार से, निक्कू या निक्की या कुछ भी बोलते होंगी, तो ये है तो एक ही नाम ना, तो इसी टाइप से ये भी नेम एक ही है, बट एक तरीके से कहने का दो अलग अलग तरीके से कह दिया है इसको। अब इसमें हम एक एक करके इसको देखते हैं। आदर्शवाद, जो आदर्शवाद है वो मन की प्रकृति को वास्तविक मानता है। जो हमारे मन की जो स्थिति होती है उसको एक तरह रियल मानता है। उनका मानना है ना आदर्शवाद में कि जो बात वास्तविक या सत्य है वो अवश्य ही आध्यात्मिक या मानसिक है। It mean जो है, जो चीज़ रियल है वो चीज़ आपकी कैसी है, वो मानसिक है। ये इस बात पर भी बल देता है ना कि वास्तविक विचारों, भावों, आदर्शों और मूल्य से बनी होती है। जो हमारी ये चीज़ें होती हैं, ये हमारे जो भाव होते हैं, हमारे आदर्श होते हैं, जो हमारे मूल्य होते हैं, इन सबसे बनी होती है। और वास्तविक विचारों, भावों, आदर्शों, मूल्यों से बनी आदर्शवादी क्योंकि ईश्वर को स्वीकार करते हुए मन को वास्तविक मानता है। जैसे कि इसमें कहा भी गया है कि इसमें जो मन है वो कैसे प्राकृतिक मन को ही माना जाता है, मन की प्रकृति को ही वास्तविक मानता है। इसलिए शिक्षा के उद्देश्यों में आत्म अनुभूति का महत्व देता है। इसलिए जब शिक्षा के उद्देश्यों का जब निर्माण किया जाता है तो उसके अंदर इस चीज़ की इम्पोर्टेंस रखी जाती है जो आपकी आत्मानुभूति है। क्योंकि जो हमारे मन है वो ईश्वर को स्वीकार करते हुए मन को क्या कहा जाता है, एक तरीके से उसको वास्तविक मानता है। हम जो ईश्वर को रियल मानते हैं ना कि हाँ जो भगवान है वो है सच्ची में है, तो ये हमारा आदर्शवाद का ही है। It means जो हमें शिक्षा के जो उद्देश्य है, शिक्षा के अंदर इस चीज़ को भी ध्यान रखा जाता है कि जो आपके मन की, जो आपके मन की प्रकृति है उसका भी महत्व रहे इसमें। इसलिए इसको क्या किया जाता है, आपकी जो शिक्षा के उद्देश्य में आत्मानुभूति मतलब सेल्फ रियलाइजेशन का महत्व देता है। ऐसी नेक्स्ट आपका प्रकृतिवाद। अब प्रकृतिवाद में क्या होता है, प्रकृतिवाद है ना, प्रकृति को अंतिम सत्य मानता है कि जो भी है वो रियल जो नेचर में है वही है, वही एक तरीके से आखिरी सत्य है जो चीज़ हम देखते हैं। जैसे आदर्शवाद में तो जो हम अपने एक तरीके से जो हमारे मन के भाव होते थे हम उनको मानते थे, परंतु जो आपका प्रकृतिवाद है उसमें हम जो भी कुछ होता है वो क्या होता है, एक तरीके से प्रकृति वो अंतिम सत्य होता है। इसका मानना है ना कि प्रकृति विकास करते करते प्रकृति से दूर हो गया है। व्यक्ति जो है अपना डेवलप करते करते क्या होता जा रहा है, एक तरीके से प्रकृति से दूर हटता जा रहा है, जो रियलिटी है जो एग्जिस्ट करती है उससे दूर हटता जा रहा है। और व्यक्ति को वापस प्रकृति के पास लौटाना चाहिए। ये आध्यात्मिकता में विश्वास नहीं रखते, जो जैसे भगवान भगवान हो गए इनमें विश्वास नहीं करते। मैंने जैसा कि कहा ना आपको कि ये रियल फैक्चुअल चीज़ पे बिलीव करते हैं, जो फैक्ट है, जो रियल है, जो एग्जिस्ट करता है, ये नहीं है कि जो चीज़ है ही नहीं उसके ऊपर बिलीव करता है। परंतु जो आदर्शवाद में है वो सिर्फ हमारे मन की जो प्रकृति होती है, जो हम मन से जिसको मान लेते हैं, अगर हमने किसी को ईश्वर मान लिया मन से तो वो हमारे लिए ईश्वर है, और अदरवाइज़ वो नहीं है तो नहीं है। तो और इसमें परंतु क्या होता है कि जो चीज़ आध्यात्मिक में विश्वास नहीं करते, ये चीज़ किसमें विश्वास करते हैं आ, कि जो चीज़ रियल में होती है। प्रकृतिवाद शिक्षा के उद्देश्य में आत्म अभिव्यक्ति सेल्फ एक्सप्रेशन को अधिक महत्व देता है कि हाँ एक तरीके से अपना आ, वो करना, आत्म अभिव्यक्ति करना।
नेक्स्ट है आपका प्रयोजनवाद। जैसे कि आपने देखा कि प्रयोजनवाद का नाम आपका व्यवहारिकवाद भी हो सकता है, ऐसे आदर्शवाद का नाम आपका विचारवाद भी हम बोल सकते हैं कि जो मन के हमारे विचार होते हैं। और अभी आपने किसके बारे में पढ़ा? प्रकृतिवाद। तो प्रकृतिवाद में जो भौतिकवाद हो गया, मतलब जो चीज़ें रियल में हैं, जो चीज़ रियल में एग्जिस्ट कर रही हैं, इसमें आपके मन के विचार हो गए। अब इसके, इसको हम देख रहे हैं अभी, ठीक है। तो ये आपका प्रयोजनवाद हो गया। प्रयोजनवाद पहले प्रयोग करता है और फिर उसके बाद परिणामों के अवसरों पर विचारों सिद्धांतों का निर्माण करता है। It means जो चीज़ है है तो हमें पता तो है, परंतु जब तक हम उसको ट्राई ना करें, जब तक उसके बारे में हम उसका वो ना करें, उसका प्रयोग ना करें, तब तक हम उसको नहीं मानते, जब तक उसको हम रियल नहीं मानते हैं। जैसे इसमें लिख भी रखा है कि बदलाव ही संसार का नियम है और इस पर इस विचार पर जोर देते हुए प्रयोजनवादी सामाजिक कुशलता, लचीलेपन तथा ये उपयोगिता के सिद्धांत पर आधारित शिक्षा के उद्देश्यों को प्रस्तुत करता है। It means के पहले प्रयोग करता है, फिर उसके बाद क्या करता है, उसके बाद परिणामों के आधार पर विचारों और सिद्धांतों का निर्माण करता है। नेक्स्ट आपका यथार्थवाद। यथा इसमें क्या है आपका कि यथार्थवादी शिक्षा को विकास की प्रक्रिया मानते हुए वैज्ञानिक दृष्टिकोण और व्यवहारिक व्यवसायिक क्षमताओं के विकास, प्राकृतिक एवं सामाजिक पर्यावरण की जानकारी और जीवन को सुखमय बनाने जैसे शिक्षा के उद्देश्यों को बढ़ावा देते हैं। इसमें ये है ना कि जैसे कि आपने इसके नेम से पता चला यथार्थ फैक्ट कि वो क्या करते हैं ना, अब आज के टाइम पे आप देखते होंगे कि अगर जो बूढ़े बुजुर्ग जो पहले कहते थे कि रात को ये नहीं करना चाहिए, रात को वो नहीं करना, परंतु आज के जो बच्चे होते हैं वो क्या बोलते हैं, इसका साइंटिफिक मतलब रीज़न नहीं है ना, साइंटिफिक प्रूफ नहीं किया, साइंस ने क्या नहीं कर रखा, प्रूफ नहीं कर रखा। तो यही चीज़ें हैं कि इस टाइम पे क्या हो रहा है ना कि वो वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखा जा रहा है कि शिक्षा के विकास की प्रक्रिया को मानते हुए ना वैज्ञानिक दृष्टिकोण और व्यावसायिक क्षमताओं के विकास और प्राकृतिक एवं सामाजिक पर्यावरण की जानकारी और जीवन को सुखमय बनाने जैसे शिक्षा के उद्देश्यों को क्या किया जाता है, बढ़ावा दिया जाता है यथार्थवाद के थ्रू। तो यही चीज़ थी आपकी जो चार थे आपकी जो दर्शन, आदर्शवाद था, प्रकृतिवाद था कि प्रकृति से मतलब वो प्रकृति को वैल्यू देते हैं, प्रकृति जो रियल में एग्जिस्ट करती हैं चीज़ें उसमें, और जो ये आपका आध्यात्मिक था ये वाला आदर्शवाद, इसमें जो आपके मन के जो भाव होते हैं, मन में जो एक तरीके से इंसान जो सोचता है, मैंने आपको अच्छे से बता दिया इसमें जैसे सेल्फ एक्सप्रेशन था और ये आपका जो यथार्थवाद हो गया। अब हम देखते हैं दूसरा। अभी तो आपने सिर्फ ये दर्शन शास्त्र के अंदर पढ़ा, ये जो दर्शनवाद था ना, ये दर्शनवाद आपका बहुत बड़ा था। इस दर्शनवाद के अंदर ये आपने सांख्य दर्शन और योग दर्शन, न्याय दर्शन, मीमांसा, वैश्विक वो आ, क्या कहते हैं अद्वैत वैश वैशेषिकी, अद्वैत दर्शन, इन सब के बारे में पढ़ा। और साथ ही साथ आपने प्रकृतिवाद, यथार्थवाद, आदर्शवाद, इन सब के बारे में। परंतु अब हम देखते हैं कि करके मनोवैज्ञानिक आधार कि शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण करने में मनोविज्ञान का क्या आधार था। तो जैसे इसमें लिख रखा है कि मनोविज्ञान के द्वारा व्यक्ति की मानसिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास का अध्ययन किया जाता है। इसके अंदर जो व्यक्ति है उसका क्या किया जाता है, मानसिक विकास हो गया या सामाजिक विकास हो गया, इन सब चीज़ों में वो क्या जाता है, अध्ययन किया जाता है। और मनोवैज्ञानिक को चेतना का विकास भी माना जाता है। बीसवीं सदी के आरंभ में मनोविज्ञान के क्षेत्र में नई अवधारणाएं विकसित हुई, जिनके कारण मनोविज्ञान को व्यवहार के विज्ञान से जाना जाने लगा। क्योंकि जब नई नई मतलब चीज़ें अवधारणाएं आने लग गई, जो पर्सपेक्टिव हैं वो चीज़ें आने लग गई, नई नई चीज़ें अवधारणा, तो इससे क्या होने लग गया, जो मनोविज्ञान का था ना उसको क्या कहा गया कि ये व्यवहार के विज्ञान के नाम से इसको क्या करने लग गए, जाने लग गए। मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान और अध्ययन कहा जाता है। शिक्षा की समस्याओं और मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर हल करना शैक्षिक मनोविज्ञान के अंदर आता है कि जो शिक्षा का मनोवैज्ञानिक है उसके अंदर इन सब चीज़ों को रखा जाता है। जो हम क्या करते हैं, जो जितनी भी हमारी जो शिक्षा की समस्याओं को हम सुलझाते हैं मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर, तो इसी को हम लोग मनो शैक्षिक मनोविज्ञान के अंदर रखते हैं। और शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में तथा उद्देश्यों की प्राप्ति में शैक्षिक मनोविज्ञान ने सिद्धांत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जो हमारे जो शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं उसको प्राप्त करने में जो हमारा मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है। साथ ही बाल केंद्रित बाल विवाह विकास, व्यक्तित्व, अभि अभिप्रेरणा, अभिवृत्ति, रुचि, समायोजन, अधिगम, मापन, मूल्यांकन आदि भी शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाते हैं। किसके साथ साथ? मनोवैज्ञानिक के सिद्धांत के साथ साथ हमारे चाहे वो मूल्यांकन का सिद्धांत हो जाए या समायोजन हो जाए या अभिव्यक्ति हो जाए या अभिवृत्ति हो जाए, ये सब सिद्धांत भी बहुत ज़्यादा अहम अपनी भूमिका निभाते हैं एक शिक्षक के उद्देश्य के निर्धारण में, शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में। अतः निष्कर्ष ये है कि मनोविज्ञान के द्वारा व्यक्ति की मानसिक एवं सामाजिक संवेगात्मक विकास का अध्ययन किया जाता है और इससे ज्ञात होता है ना कि कोई भी दो बच्चे जो हैं समान नहीं होते। जैसे कि आप जानते हैं कि कोई भी जो, जो अगर दो बच्चा है एक सेम एज का है तो ज़रूरी नहीं है कि जो उसके अंदर जो डेवलपमेंट हो रहा है वो दूसरे बच्चे के अंदर इक्वल वे में हो, अलग अलग तरीके से हो सकता है। उनकी रुचियाँ, क्षमता, योग्यता, अधिगम, संज्ञात्मक क्षमताओं में क्या किया जाता है, अंतर पाया जा सकता है। अतः आज शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य बालक की आवश्यकता एवं उनकी मनोवैज्ञानिक क्षमताओं के अनुरूप ज्ञान प्रदान करना नहीं है, बल्कि इन समस्त तथ्यों के आधार पर मानकर ही शिक्षा के उद्देश्य निश्चित किए जाते हैं। इट मीन्स ओनली कुछ लिमिट चीज़ों को ही देखकर जो है शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण नहीं किया जाता, परंतु बच्चे के एक पूरे मानसिक, शारीरिक और जितना भी एक तरीके से आ, उनकी रुचियाँ होती हैं, उनकी क्षमताएँ होती हैं, इन सब के आधार पर क्या किया जाता है, शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया जाता है। और जैसे कि आपने दर्शन के आधार पर भी दर्शन उसमें पढ़ा, दर्शनवाद में कि उसके आधार पे। तो यही चीज़ है ना कि जो चीज़ हम देखते हैं, जो चीज़ें हमें दिखाई देती हैं, जो हमारा जो बौद्धिक ज्ञान है, उस पर डिपेंड होकर ही हम शिक्षा के उद्देश्य का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। ऐसे आपका कहते हैं एक समाजशास्त्रीय आधार। अब समाजशास्त्री क्या होता है, इसके अंदर क्या होता है ना कि समाज विशेष की संरचना, संस्कृति एवं धार्मिक स्थितियाँ उसकी शिक्षा के स्वरूप को निश्चित करने का आधार होते हैं और सामाजिक जीवन शैली शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण का आधार है, होती है। जैसे क्या कहते हैं, समाज के आधार पर भी क्या किया जाता है, शिक्षा के उद्देश्य का निर्माण किया जाता है कि जो सामाजिक शैली है, हमारी समाज है, वो किस टाइप का है। जैसे इसमें मैंने लिख भी रखा है कि अगर किसी समाज में स्त्री पुरुषों में भेद होता है तो वहाँ स्त्रियों को केवल पढ़ने लिखने भर ही क्या की जाती है, शिक्षा दी जाती है। अगर वहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया जाता है स्त्रियों और पुरुषों में, तो उसका जो आधार होगा, जो शिक्षा का एक तरीके से जो शिक्षा के उद्देश्य का निर्माण का आधार इसलिए डिपेंड किया गया ना कि समाज को भी उसमें रखा जाता है। शिक्षा के उद्देश्य का निर्माण इस आधार पर भी किया गया है कि समाज किस टाइप का है। समाज अगर पढ़ा लिखा है, समाज लड़कियों और लड़कों में को समान अधिकार दे रहा है, तो उसी टाइप से जो शिक्षा का उद्देश्य है वो भी निर्धारित किया जाएगा। परंतु अगर समाज, जैसे कि इसमें लिख भी रखा है कि वहीं जिस समाज में दोनों को समान अधिकार की दिए जाते हैं, वहाँ दोनों को शिक्षा में समान अवसर दिए जाते हैं। तो यही डिपेंड करता है हमारे शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में। अब आप समझ चुके होंगे कि हाँ कैसे हमें ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि समाज के अंदर जो है शिक्षा के निर्माण का आधार आखिर में क्या क्या है। और सामाजिक शास्त्र पूछ लेगा आपका, या दर्शन शास्त्र पूछ लेगा, या फिर आपसे मनोवैज्ञानिक वो सब उससे भी पूछ सकता है, आधार पर पूछ सकता है कि किस आधार पर क्यों ऐसा कहा गया है। तो समाज में भी तो आपने देख लेना कि समाज में हम क्यों देखते हैं, सामाजिक शास्त्र क्यों देखते हैं, सामाजिक आधार क्यों हम मानते हैं शिक्षा के उद्देश्य को के निर्माण के लिए। अतः समाज में विभिन्न परिस्थितियों में समाज की संस्कृति, खान पान, रीति रिवाज, भाषा, साहित्य, कला कौशल, प्रथाएं, प्रतिमान, धर्म, दर्शन आदि सभी शामिल होते हैं। और समाज के इन समस्त पदों पक्षों को शिक्षा द्वारा ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुँचाने का कार्य किया जाता है। तो इन्हीं सब जो पक्ष होते हैं, इन्हीं की हेल्प से क्या किया जाता है कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होती है, हमारी जो शिक्षा होती है वो प्रस्थान करती है। जो आपके सामाजिक आधार हो गए, जो आपके दार्शनिक आधार हो गए, या फिर जो आपके मनोवैज्ञानिक आधार होते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार समाज परिवर्तनशील है और उसकी संरचना धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक सभी स्थितियों में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि जो हमारा जो समाज है, जो हमारी मतलब जो हमारा सिस्टम है वो कैसा है, वो हमेशा एक तरह चेंज होता है, तो उनमें हमेशा परिवर्तन आता रहता है। कोई भी चीज़ स्थिर नहीं होती, धरती पे कोई भी चीज़ है तो वो स्थिर नहीं है, वो परिवर्तनशील है, उनमें परिवर्तन आता ही रहता है। और ऐसे ही शिक्षा के क्षेत्र में भी हैं। शिक्षा की ही प्राचीन मान्यताओं एवं परिवर्तनों को प्रसारित करती है, अतः शिक्षा ही इन्हीं उद्देश्यों को इन्हीं आधार पर निर्मित किया जाता है। तो यही कहा गया है कि ये इन्हीं को आगे वो करती है, जो प्राचीन हमारी जो मान्यताएँ होती हैं, जो हम पुराने टाइम पे जो मानते आ रहे हैं, या फिर जो भी चेंजेस होते हैं वो उन्हें आगे खुद ही डेवलप करती है, जो शिक्षा होती है प्रसारित करती है, और इसीलिए जो शिक्षा का जो आधार है वो इन सब चीज़ों को बनाया गया है, चाहे वो समाजशास्त्री हो गया, चाहे वो मनोवैज्ञानिक आधार हो गया, या फिर आपका दर्शन आधार हो गया। नेक्स्ट आपका राजनीतिक आधार। अब राजनीतिक आधार में क्या हो गया, इसमें यह है ना कि ऐतिहासिक रूप से शिक्षा पर प्रकाश डाले तो पता चलता है कि शिक्षा पर सबसे अधिक राज्य व राजतंत्र का प्रभाव पड़ता है। कि सबसे इफेक्टिव है ना हमें एक तरीके से आप जानते हैं कि जैसे आपने इससे प्रीवियस जो वो था चैप्टर पढ़ा था, पिछला जो चैप्टर था उसमें क्या था कि सरकार ने जो हमारी शिक्षा है उसको कितना ज़्यादा महत्व दे रखा है, जो संविधान है उसमें जो हमारी शिक्षा है उसका कितना ज़्यादा महत्व है, सभी आर्टिकल्स आपने देखे थे। तो इसी आधार पे कहा गया है ना कि जो शिक्षा है ना सबसे अधिक राज्य एवं राजतंत्र का ही प्रभाव पड़ता है शिक्षा का, क्योंकि अगर राज्य चाहेगा, राज्य को जो सरकार है वो चाहेगी कि शिक्षा का जो विकास हो वो इस क्षेत्र में ज़्यादा हो, तो ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा का जो क्या होता है विकास होता है। और अगर वो नहीं डेवलप करवाना चाहती, अगर वो नहीं उसमें इन्वेस्ट करती है, जैसे कि आप देखते हैं जो सरकारें होती हैं वो स्कूलों में बनवाती हैं, इन सब चीज़ों में अपना एक तरीके से क्या कहती हैं पैसे डालती है। अगर वो ये चीज़ें इस पर नहीं फैक्ट वो करेगी, नहीं खर्चा करेगी स्कूलों के ऊपर, तो क्या नहीं होगा, जो शिक्षा का जो विकास है वो नहीं हो पाएगा। तो इसलिए कहा गया ना कि शिक्षा पर सबसे अधिक राज्य व राजतंत्र का प्रभाव होता है। समाज की शासन व्यवस्था के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निश्चित होते हैं और एक तंत्रीय शासन, जैसे कि एक जो प्रणाली में एक जो एक तंत्रीय जो शासन प्रणाली में व्यक्ति को स्वतंत्र अभिव्यक्ति एवं विकास के अवसर प्रदान नहीं किए जाते हैं तथा लोकतांत्रिक में व्यक्ति को पूर्णतः विकास एवं विचार अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान किया जाता है। अब जैसा जैसा जानते हैं एक तंत्रीय शासन प्रणाली होती है तो उसमें क्या होता है, एक ही शासक होता है और उसी को चुनना होता है एज अ फोर्सफुली। परंतु जो लोकतांत्रिक अगर हम आप अगर हमारे देश का जो शासन है वो लोकतंत्र है, लोकतंत्र में क्या होता है आपको एक तो इतने सारे जो लीडर्स होते हैं वो खड़े होते हैं, उनमें से आपकी चॉइस है, आप जिसके अकॉर्डिंग अपना शासन चलवाना चाहते हैं आप उन्हें क्या करते हैं वोट दे के चुनते हैं। तो इसमें हमारी क्या होती है, इसमें हमारा एक तरीके से व्यक्ति को पूरा एक तरह पूर्णतः विकास होता है, हमारा जो विचार की अभिव्यक्ति होती है वो पूर्ण रूप से हो पाती है, हमें क्या दी जाती है अपॉर्चुनिटी प्रदान होती है। तो इसके अंदर यही चीज़ है। <coughs> ऐसी जो नेक्स्ट है उसमें कि राजनीतिक सुरक्षा में समाज की शिक्षा प्राय बहुउद्देशीय होती है और असुरक्षा की दृष्टि से समाज में सैनिक शिक्षा को महत्व दिया जाता है कि अगर जैसे कि आ, सुरक्षा जो हमें सुरक्षा के लिए क्या सैनिक स्कूल भी होते हैं, सैनिक शिक्षा भी दी जाती है हमारे भारत में, तो ये सब है। तो जो हमारा राजनीतिक आधार है ना, शिक्षा के जो उद्देश्य का जो निर्माण है वो राजनीतिक आधार पर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वे में किया जाता है। इसको भी एक इम्पोर्टेंट बेस माना जाता है शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में। जैसे कि अभी आपने देखा भी कि बहुत ज़्यादा महत्व होता है। ये जो पॉइंट है ना इसको वो कर देना, कट कर देना, ये नेक्स्ट पॉइंट नहीं है, इसी में इंक्लूड है ये पॉइंट पूरा का पूरा कि समाज की शासन व्यवस्था के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निश्चित होते हैं और एक तंत्रीय शासन प्रणाली में व्यक्ति की जो स्वतंत्र अभिव्यक्ति होती है उसका उनको अवसर नहीं मिलता है और जहाँ लोकतंत्र होता है वहाँ पे उनको अपॉर्चुनिटी भी मिलती है, अभिव्यक्ति का वो भी होता है, एक्सप्रेस भी कर पाते हैं, वो अपनी बातों को व्यक्त भी कर पाते हैं।
अब नेक्स्ट है शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण के आधार में आर्थिक आधार। अब आर्थिक आधार कैसे हो गया? जैसे कि प्राय किसी भी समाज की शिक्षा के उद्देश्य उस समाज की आर्थिक स्थिति के आधार पर भी निश्चित होते हैं कि उस देश की जो आर्थिक स्थिति है वो किस टाइप से है। अगर आर्थिक रूप से समृद्ध समाजों की जो शिक्षा होती है वो अत्यंत व्यापक होती है। जो जो राज्य है जितना ज़्यादा समृद्ध होगा उसकी जो वो होगी शिक्षा की जो प्रणाली होगी, जो शिक्षा देने का जो तरीका होगा वो बहुत ज़्यादा व्यापक होगा, बहुत ज़्यादा विशाल होगा। और वहीं पिछड़े हुए समाजों में शिक्षा व्यवस्था में क्या होती है, बहुत ज़्यादा कठिनाई आती है। तो इसलिए जो आर्थिक आधार है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में अं, के अंदर। तो I hope आप ये सब समझ रहे होंगे कि किस टाइप से ये क्वेश्चन, ये किस टाइप से जो आपकी यूनिट है वो बनाई गई है। ये थोड़ी टिपिकल लग सकती है कई बच्चों को, बट मैंने इसको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। तो आपको समझ में आ भी रहा होगा कि जो आर्थिक आधार है वो क्यों कहा गया है कि शिक्षा के उद्देश्य के अंदर आर्थिक आधार को महत्व दिया जाता है, क्योंकि जो देश जितना ज़्यादा समृद्ध होगा, जिसके पास जितना पैसा होगा, वो उतना ही ज़्यादा क्या करेगा, शिक्षा के क्षेत्र में इन्वेस्ट करेगा, उतना ज़्यादा वो शिक्षा के क्षेत्र में आ, मतलब पैसे को वो खर्च करता है। अगर जो नहीं होगा, जिसके पास साधन ही नहीं है, तो वो क्या शिक्षा के क्षेत्र में अपना योगदान देगा। तो इसलिए जो आर्थिक आधार है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में। अब हम देखते हैं ऐतिहासिक आधार। ऐतिहासिक आधार क्या है? अब इतिहास का आधार भी कुछ ना कुछ वैल्यू रखता है। जो हमारे इतिहास है वो भी हमारे शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा योगदान देती है। अब वो कैसे हम इसको देखते हैं, जैसे कि इसमें लिख रखा है कि इतिहास पढ़ने के कारणों को जान लेंगे तो शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण में ऐतिहासिक आधार की भूमिका खुद ही समझ आएगी कि आखिर में हम इतिहास क्यों पढ़ते हैं। हमें अगर इतिहास हिस्ट्री की बुक आपने पढ़ी होगी तो वो हमें क्यों पढ़ाई जाती है? वो हमें इसलिए पढ़ाई जाती है ना कि जो हमारा जो मतलब जो हमारा इतिहास है उससे हम कुछ सीख करके आगे क्या करें, अच्छा करें और उससे ज़्यादा क्या करें, उसमें इम्प्रूवमेंट लाएं। इसलिए हमें इतिहास के बारे में पढ़ाया जाता है कि उस चीज़ में हम सुधार कर सकें। तो यही चीज़ है कि अगर इसने यही बात कही है ना कि अगर हम शिक्षा पढ़ने के उद्देश्य को जान लेंगे ना कि हम शिक्षा क्यों पढ़ते हैं, वो इतिहास को क्यों पढ़ते हैं, तो हमें शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में जो ऐतिहासिक आधार है उसका भी मतलब समझ में आ जाएगा। जैसे कि इतिहास पढ़ने के निम्नलिखित कारण हो सकते हैं, जैसे कि लोगों और समाज को समझने में सहायक होते हैं इतिहास की, पहले के लोग कैसे रहते थे, कैसा समाज था, हमारी कैसी संस्कृति थी, इन सब के बारे में जानने में हमें सहायक होते हैं। समाज में होने वाले परिवर्तनों को समझने में सहायक होते हैं कि समाज में ये परिवर्तन लाना चाहिए, जैसे पहले सती प्रथा होती थी, बाल विवाह होता आदि, ये जो सब चीज़ें होती थी तो इनमें एक तरीके से समाज में होने वाले परिवर्तनों को समझने में सहायक करता है जो ऐतिहासिक आधार है हमारा। नैतिक समझ में आने में सहायक होता है। आखिर में इतिहास पढ़ने की यही तो हमारी रीज़न है ना कि हमें क्या करते हैं, नैतिक समझ में आता है, हमारी जो मॉरल ड्यूटीज़ हैं इन सब के बारे में हमें बताता है।
या फिर जो समाज में जो परिवर्तन होने वाले हैं, होंगे, उन सब चीज़ों के बारे में अवगत कराता है और क्या क्या परिवर्तन किए जाने चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में हमें इतिहास इसलिए हम पढ़ते हैं। और अच्छा वह नागरिक बनने के लिए इसका अध्ययन आवश्यक है कि अच्छा नागरिक बनने के लिए भी इसका इम्पोर्टेंट है कि हाँ पहले के जो लोग होते थे उनकी विचारधाराएँ कैसी होती थी, उनकी सोच कैसी होती थी, तो उनमें परिवर्तन लाया जा सके। तभी तो हम इतिहास इसलिए पढ़ते हैं कि जिससे कि उन चीज़ों में क्या किया जा सके, परिवर्तन लाया जा सके। कार्य जगत में उपयोगी भी होता है। तो यही चीज़ है कि इतिहास पढ़ने के इसलिए निम्न कारण है। और जो हमारा शिक्षक के उद्देश्य के निर्माण में ऐतिहासिक आधार इसलिए भी माना गया ना कि हम अपने इतिहास से कुछ ज्ञान, शिक्षा लेकर और फिर हम आज का जो वर्तमान है उसको सुधार सकें। और ऐसे ही इतिहास को जानना तथा भविष्य में उससे सीख लेकर आगे बढ़ना ही इतिहास अध्ययन का मुख्य उद्देश्य है। जैसे कि मैंने आपको बताया भी कि इतिहास से सीख लेके हम अपने आज का जो वर्तमान है उसको सुधारें, इसलिए जो ऐतिहासिक आधार है इसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखी गई है। इसी आधार पर भी हमने शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया है। इतिहास हमेशा ही शिक्षा के उद्देश्यों के लिए प्रेरणा का स्रोत रहा है कि कभी भी जो हिस्ट्री होती है, आपका अपना पास्ट भी आप देख लीजिए, अगर कोई किसी अपने किसी व्यक्ति को अपना प्रेजेंट सुधारना है और फ्यूचर सुधारना है तो वो अपने कभी भी हिस्ट्री को ज़रूर देखा करें कि हमने पिछली क्या गलतियाँ की हैं और हम उसमें क्या इम्प्रूवमेंट करके आगे और अच्छा कर सकते हैं। तो इसलिए कभी भी जो इतिहास है वो बहुत ज़्यादा एक अच्छा मतलब प्रेरणा का स्रोत रहा है किसी भी फील्ड में हो जाए। शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में एक विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में सभी आधारों, दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, ऐतिहासिक, आर्थिक व राजनीतिक की विशिष्ट भूमिका है और शिक्षा के उद्देश्य कम और अधिक मात्रा में इन सभी को क्या करते हैं, सभी से प्रभावित होते हैं। तो अब आपने देख लिया कि किस टाइप से जो जितने भी जो आधार हैं वो किस टाइप से शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण के लिए आ, उसके लिए मतलब क्या है, आधार है उन सब चीज़ों का शिक्षा के उद्देश्य के निर्माण में। ठीक है, तो I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा कि ऐतिहासिक आधार क्या है, आर्थिक आधार क्या है और राजनीतिक आधार क्या है, और फिर आपका समाज शास्त्रीय आधार और मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक। जो दार्शनिक आधार था वो आपको बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा सा वाइड था, बड़ा था, और इसी में आपने दर्शन वर्शन भी पढ़े, वैश्विक दर्शन, न्याय दर्शन और योग दर्शन, इन सब चीज़ों का मैं आपने देखा। तो I hope आप अगर आपको ये चैप्टर में कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। तो अगर कुछ भी किसी भी चीज़ की अगर कोई प्रॉब्लम रह जाती है बच्चों को तो मैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करूँगी, या तो फिर मैं अलग से सेपरेट वीडियो लेके आऊँगी अगर कुछ भी प्रॉब्लम रह जाती है। अदरवाइज़ मैंने कुछ भी इसके अंदर नहीं छोड़ा है। अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप इसको थोड़ा सा एक बार दो बार इन वीडियोज़ को देखें तो आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा अच्छे से। तो अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो जाएगी। Thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।